नमस्कार दोस्तों रोजना राश्य फल दखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें शाथी बेल आइकन को प्रिश कर दें थाके दोस्तों आपकी राश्य से जुड़ी सभी जानकारियां सबसे पले आप तक पहुंच शके और आप उन्हें देकर अपने जीवन के उत्तम स जाने खुदा तेरे और मेरे जैसे कितने को मिट्टी में बना कर मिट्टी में मिला दिये अपने अंदर से अंकार को निकाल कर स्वेंग को हलका कीजिए क्योंकि उचा वही उड़ता है जो हलका होता है दोस्तों हर किसी को अपने ज्यान का अभिमान तो होता है मगर अपने अभिमान का ज्यान नहीं होता दोस्तों आंकार और पेट जब बढ़ जाता है तब इंसान चाहे तो भी किसी को गले नहीं लगा सकता लगेगे एक दिन उनकी गुरूर को ठोकर जमिन पर जो कदम देखकर नहीं रखते तो चलिए इसी की साथ बात करते हैं दोस्तों यश्क में आर्थी योजनाओं को फली बुद करने का उचित समय होगा दोस्तों यश्क में कोई भूमिक खरिद प्रोग शम्बन्दी जो एक काम यश्क में शंपन हो सकते हैं समाजी गत्वियों के प्रति आपका योगदान आपको यश्क में मान्शिक सुकुन पर रहें दोस्तों ये लोग आपके खलाब कोई गलत योजनाओं या फिर अफ़वा पहला शकती हैं दोस्तों अपनी महत्पूल योजनाओं को किसी के साथ यश्क में सेयर ना करें तथा फिजल खर्ची पर यश्क में नेंतर रखना आपके लिए आवश्व होगा इसको प्र को मिटाने के लिए जो है विवीद मार्ग प्राप्त होने की वज़श्य कंफ्यूजन भी ये बढ़ सकता है दोस्तों व्यक्तिवत बातों में अधिक परिश्वनियां भी रहेंगी इसको प्रांतों ये शुमें आपके लिए जिसे में होंगे आपके दिंजरे के लिए जि अपनी किशी नकार्तमक बात को जो है छोड़ने का शंकल्प ले लें ये आपके लिए बैतरोंगी विद्यार्तियों के केरियर श्रमदी किसी समस्या का ये श्रमधान होने से घर में खुसी बरा बाता वरन रहेगा इसको ब्रांत दोस्तों ये श्रमधाओं का भरपूर अपकी भलाई होगी इसको ब्रांत दोस्तों ये विद्यार्ति या फिर काम करने वाले लोगों को उचित अफसर भी प्राप्त होंगे जिन अफसर का आपको काफी दिनों से इंचिदार था दोस्तों उस अफसर के बारे में कुछ ना कुछ परगती ये श्रमधाओं दिखे भावनतों के बजाय, चतुराई और विवेक्षिक काम लेना पस्तितियों को आपके पक्ष में करेगा तथा दोस्तों घर के बड़े बजरों का भी आशिरवाद वा फिर सहयोग ये श्रमधाओं आपको मिलेगा बचों की किलकारी श्रमधित कोई सुप समाचार भी ये श् पर दोस्तों यह श्रमध योजनाओं को किर्यानवित करने से पहले भली बाती उस पर विचार कर लें बैतर होगा कि किसे अनुवी व्यक्ति की भी आप शला ले लें दोस्तों कुछ जो परति दोएंदी आपके लिए परिशानियों का कारण बन शकते हैं उनकी गतिवदिय जोशे आप गलत निर्ले ले सकते हैं दोस्तों जीवन में बड़ा बदलाव दिखने के लिए जो है फिलाल आपको इंतजार करना ही पड़ेगा अभी दोस्तों वक्त आपके पक्ष में उतना नहीं है जितना आप सोच रहे हैं इसलिए दोस्तों दूर की सोच रखकर निर् लखने में मदद करेगा किसी नजदी की मित्र की शला आपके लिए बहुत ती उप्योगी यह शाविद होंगी इसको प्रादी दोस्तों यह में किसी भी गरत बात पर बुश्चा जाहिर करने की बजाए जो सूच बुश्च से काम लें अनिता दोस्तों परिस्तियों और अध जो है आनिदित रहेगा फिलाल दोस्तों आपके परितन को योग यश्ट नहीं मिल रहा है फिर भी दोस्तों आप परितन करना ना चोड़े है पर स्थित ही में अचानक स्षर शकार्तमक बदलाव देख सकता है और घर के व्यक्तियों दोरा आपको पूरा श्योग प्राप् तुम्हाइब करें दुस्तों इन और लाय वहांके सर्वावशाली őंकी साथ संफ्राइब और रहेंगी और इनके वज़े से आपको यस्वीयर वश्में ओवर्टाइम भी करना पड़ शपता है इस गुप्रान दोस्तों यश में आपकी केरेर के लिए जो समय होंगी दोस्तों ववयशाय के सित्याम और अधिक बैतर हो रही है लेकिन दोस्तों अभी आप कहीं पर भी प्रेशान यूश ना करें क्योंको दोस्तों दोखा दड़ी में फशने की आश्रम का बन रही है प्रण्थों दोस्तों कारेस्तर में उत्पादन छमता में कोई कमी नहीं आएगी ओफिश के स्ठाप में किशे तरह की राजनिती भी चल सकती है शावधान रहे हैं ये आपके लिए बैतर होंगी दोस्तों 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 वर्तमान गतिल्यों का शूप परिणाम आपको निकट भष में जल्दी ही प्रागत होंगा अगर आपकी लव लाइप को लगर बात करें तो दोस्तों यशुमे घर में खुशनमा महोट रहेगा दोस्तों अपने परितिक कार में जिवर्शाती की शलाह लेना दोनों के शंबनों को और अधीक मजबुत करेगा तो दोस्तों इन पर आप ध्यान दे इसको प्रागत यशुमे आपके लव लाइप के लिए जिवर्शाती की वज़र से तराव भी आशकता है ध्यान रखें कि घर की बात बाहर ना निकालें यह आपके लव लाइप के लिए यशुमे बहतर होंगी इसको प्रागत यशुमे आपके लव लाइप के लिए जिवर्शाती का महौल भी रहेगा प्रतु दोस्दों प्रेम शंबनों को मजभूल बनाए रखने के लिए एक दुसरी पर विशवास रखना ज़र्य होगा दोस्तों अन विशवास आपके शंबनों को यश में तोड़ सकता है इसको प्रागत यशुमे आपके लव लाइप करीजर समय होंगी दोस्तों दाम पते जीवन भी यशमे स्वाधर पुरुन रहेगा परिवार में जो E morning discipline भना कर रखना आपका दाईत रहेगा यशमे इसख्वपरांत ऐसे में अगर आपकी स्वास्त को लेकर बात करें तो दोस्तों यशमे स्वास्त ठीक रहेगा किसी किसी समय नसों में खिचाव जिसी दिकत भी आपको महसूस हो सकती है दोस्तों याश में इसको परांद आपके श्वास के लिए जो समय होंगे दोस्तों बलड प्रिशर वा फिर डाइबिटीज लोग अपने विशेस ध्यान रखें वयाम और जो है सेर करने में आपका उचित समय लगाएं ये आपके श्वास के लिए बहतर होंगे इसको परांद दोस्तों याश में आपके श्वास के लिए जिसे समय होंगे दोस्तों जोडों में दर्द हो वा फिर गयाच शिसी परिशाने रहेगी तली भुनी वो फिर बादी वाली चीजाओं का श्वन याश में ना करें ये आपके श्वास के लिए बहतर होंगे दोस्तों याश में मौसमी पर वाव आपके श्वास पर भी पढ़ सकता है इस याश में दोस्तों घर के बड़े बुजगों की श्वास मन्दी दिकत भी रह शकती है दोस्तों लापरवाई ना परते और उचित समय पर इलाज लेने की आपको उसिस गरें